अस्सलाम वालेकुम। तो सब लोग ठीक ठाक होंगे। पिछले लेक्चर्स में ग्रीटिंग मैंने बताई थी मैथमेटिशियंस की, वो आपको याद होगी। तो hope everybody is doing okay in math. और ये कि इस लेक्चर में हम second fundamental theorem of calculus जो है उस पर फोकस करेंगे। काफ़ी बड़ा थ्योरम है, ज़ाहिर है Second Fundamental Theorem है Calculus का, तो ये बेसिक मेजर टॉपिक जो होगा इस लेक्चर का आ, ये थ्योरम होगा और देख लेंगे कि थोड़ी देर में है क्या वो सारा थ्योरम। तो इसमें अब अभी तक हम क्या कुछ कर चुके हैं प्रीवियस लेक्चर्स के हवाले से, और अब क्या इस सब जो हमने बातें की हैं प्रीवियस लेक्चर्स में उनके हवाले से अब हम क्या किस तरह इसको डेवलप करेंगे वो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी तक वही बात है कि इंटेग्रल Calculus हम आ, के ऊपर फोकस कर रहे हैं। आ, जो डिफ्रेंसिएशन है वो तो हो चुकी है, लेकिन ये कि इस सारी डिस्कशंस में जो पिछले लेक्चर्स में हमने की इंटेग्रल Calculus के हवाले से, और उसमें एरिया प्रॉब्लम जो थी ऑफ कोर्स ज़ाहिर है वो एक मेजर टॉपिक था, यानी वो ही अंडर डिस्कशन रहा काफ़ी कि एक गिवन कंटिन्यूस फंक्शन के नीचे ग्राफ के नीचे अगर एरिया मालूम करना है तो वो कैसे मालूम किया जा सकता है। और उसमें देखा हमने कि इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट जो है वो नेचुरली अराइज करता है इस कॉन्टेक्स्ट में कि जी आप अगर एरिया मालूम करना चाह रहे हैं ग्राफ के नीचे एक फंक्शन के, तो उसमें इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व होता है। और इंटीग्रेशन का क्या है कॉन्सेप्ट, वो यही है कि जी आप डिफ्रेंसिएशन का उलट करना चाहते हैं। ऑफ कोर्स वही सारा आ, हमने अभी तक किया भी है वो सब कुछ कि अगर कोई फंक्शन आपको दिया हुआ है, गिवन है, तो उसको उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक ऐसा फंक्शन ढूंढना है जिसको अगर हम डिफ्रेंशिएट करें तो हमारे पास जो पहले गिवन फंक्शन था वो आ जाए उसका रिजल्ट। तो ये बेसिकली इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट ही ये था सारा बेसिकली, जिसको हम इंडेफिनिट इंटेग्रल के तौर पे हमने इसको देखा था। फिर हमने डेफिनेट इंटेग्रल के बारे में बात की थी कि जी आम, क्या चीज़ होती है वो, और उसमें ये था कि of course that's just the area, that is the area under the graph of a given function. उसको हमने एक डेफिनेट इंटेग्रल के तौर पे डिफाइन किया था, और डेफिनेशन में वही था कि जी एक लिमिट है आपके पास ऑफ समेशन, और वही बात थी कि समेशन जो थी वो रिप्रेजेंट करती थी approximation of the area under the curve, और अप्रॉक्सीमेशन किस तरीके से uh, हम रिप्रेजेंट करते थे, वो सम जो था समेशन, उसका ख़ास नाम था रीमान सम। बल्कि हमने रीमान के बारे में भी कुछ बातचीत की थी पिछले लेक्चर में, तो थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखा था। तो होपफुली उस पर भी आपने थोड़ा सा गौर किया होगा, क्योंकि History of course is very important in any field, और ख़ास तौर पे मैथमेटिक्स में जो कह लीजिए कि एक जायका जो आता है या फ्लेवर जो आता है मैथमेटिक्स पढ़ने का, वो उसकी हिस्ट्री से ही आता है। क्योंकि जब तक आप कहेंगे कि जी मैथमेटिक्स जो है वो तो सिर्फ एक बहुत सारे कुछ फार्मूलाज हैं जिनको आप याद कर लें या रट लें, ठीक है, वो भी एक इसका हिस्सा है, रटने पड़ते हैं ताकि हमें याद रहे रेफरेंस के लिए, लेकिन जो उनके पीछे कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो क्रूशल चीज़ होती है कि जी इन फार्मूलाज के जो फार्मूले आए हैं हमारे पास ये कहाँ से आए। तो उसकी थ्योरी हम ज़ाहिर है हमने डिस्कशन भी की, बहुत सारे फार्मूलाज हमने डिराइव किए, लेकिन उससे पहले उसकी थ्योरी देखी। लेकिन थ्योरी देखने से पहले अगर आप उस थ्योरी का बैकग्राउंड देख लें कि जी इस थ्योरी की मोटिवेशन कहाँ से आई और तारीख़ी तौर पे ये कहाँ से आ, इसका सारा जो ये आपके पास आज इतनी सारी एक वेल डेवलप्ड थ्योरी है, इसकी हिस्ट्री क्या है और कौन से वो कैरेक्टर्स थे जिन्होंने इस पे काम किया, तो मेरे ख्याल से वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है टॉपिक, वो कॉन्सेप्ट जिसकी हम अगर जो जिसके बारे में हम डिस्कशन करना चाह रहे हों। इसमें मैंने एक दफ़ा गैलवा के बारे में भी बात की थी, एक मैथमेटिशियन थे जिनका मैंने कहा था कि बड़ा ही एक रोमांटिक सा फिगर है मैथमेटिक्स की हिस्ट्री में, फ्रेंच मैथमेटिशियन थे और 16 साल की उम्र में उन्होंने शुरू की थी मैथ करना और 21 साल में जनाब वो पॉलिटिक्स में चूँकि बहुत इन्वॉल्व थे एटीन हंड्रेड्स की फ्रेंच पॉलिटिक्स में, तो of course he was actually killed in a duel. ये जो पुराने ज़माने में ड्यूल्स होती थी जिसमें जी वो पिस्तौलें लेके कमर से कमर लगा के फिर वॉक करते थे और एक कुछ कदम चलने के बाद मुड़ के शूट करते थे एक दूसरे को, जो बच जाता था तो वो जनाब आपका जिसे कहते हैं जो जीता वो सिकंदर, तो वो आपका हीरो हो जाता था और जो मर गया वो मर गया। तो गैलवा ऑफ कोर्स छोटा भी था उम्र में काफ़ी, 21 years old when he fought this duel and lost actually. तो लेकिन ये कि मरने से पहले गैलवा ने काफ़ी कंट्रीब्यूशन की मैथमेटिक्स में और एक पूरी गैलवा थ्योरी के नाम से एक मैथमेटिकल थ्योरी है जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। तो ये भी एक तरह का मोटिवेशन मिलती है कि जब मैंने पहली बार सुना, ये कहानी सुनी गैलवा की और फिर ये देखा कि इसने कंट्रीब्यूशन क्या की है मैथमेटिक्स की दुनिया में, तो I was very surprised कि and I was actually very motivated, यानी मुझे बड़ा अच्छा लगा कि भाई मैथमेटिक्स जो मैं सोचता था कि जी वो बस कुछ फॉर्मूले होते हैं, बस याद कर लो नंबर आ जाएंगे, लेकिन वो चीज़ नहीं है, इसमें तो लोगों ने जानें अपनी ज़ाया की हैं इसके पीछे। Very interesting, very motivating concept. Riemann का भी हमने देखा कि उसकी भी कुछ हिस्ट्री थी, कंट्रीब्यूशंस क्या की थी उसने। uh, एक फेमस मैथमेटिशियन गाउस का आखिरी स्टूडेंट था, ये भी एक बहुत यूनिक सी बात है, और ऐसा आखिरी स्टूडेंट जिसने Calculus की दुनिया में काफ़ी कंट्रीब्यूशंस की, वही टॉपिक जिसके बारे में आजकल बातचीत कर रहे हैं।
तो खैर जनाब, ये तो आ, कुछ थोड़ी सी मोटिवेशन थी कि जी पहले भी मैं शायद इसके बारे में बातचीत कर चुका हूँ, यकीनन कर चुका हूँ कि मैथ को पढ़ना चाहिए एज अ होलसम सब्जेक्ट। सिर्फ ये नहीं कि जी बस फार्मूले याद कर लिए या बस कुछ इनको जल्दी जल्दी याद करके सॉल्यूशंस निकाले और जी जवाब आ गया और अप्लाइड साइंस है और बात ख़त्म। जी नहीं, इसमें बहुत लोगों ने कंट्रीब्यूशन की है, बड़ी मेहनत की है, इंटेलेक्चुअल मेहनत, तो उसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, चाहे हम मैथमेटिक्स मैथमेटिशियंस बने या ना बने, क्योंकि जब ये अप्रिसिएशन हमारे अंदर डेवलप हो जाएगी मैथमेटिक्स के लिए तो फिर हमें हम वाकई में कह सकते हैं कि जी हम एक कह लें कि मॉडर्न सोसाइटी बन चुके हैं, क्योंकि इंटेलेक्चुअल जो वो होती है कंट्रीब्यूशंस, उसको अप्रिशिएट करना बड़ी अच्छी बात होती है और मॉडर्नाइजेशन की निशानी होती है बेसिकली। अच्छा जी, तो ये तो चलें हो गया थोड़ा सा हिस्टोरिकल सरमन या कह लें आ, एक टीचर की हैसियत से जो मुझे एक सरमन देना चाहिए। आ, अब ये है कि हम मैथमेटिक्स में कहाँ हैं, आज के लेक्चर में क्या बात करनी है। आज के लेक्चर में मैंने कहा second fundamental theorem of calculus की बात करेंगे और ये देखेंगे कि ये रिलेट कैसे होता है जो पिछले लेक्चर्स में इमीडिएटली हमने देखी थी कुछ चीज़ें इंटीग्रेशन के हवाले से, और उनमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो थी वो थी first fundamental theorem of calculus. उसकी बात हमने पिछले लेक्चर में की थी। उसमें यह था कि हमने देखा था कि वो जो आपका थ्योरम है वो क्या कहता है। काफ़ी इम्पॉर्टेंट थ्योरम है कि उसकी वजह से आप डेफिनेट इंटेग्रल्स को क्विकली सॉल्व कर सकते हैं। यानी डेफिनेट इंटेग्रल की ज़ाहिर है डेफिनेशन जो थी वो तो काफ़ी लंबी चौड़ी है, लिमिट्स हैं उसमें, रीमान सम्स हैं और काफ़ी कैलकुलेशन करनी पड़ती है। उसको अवॉइड करने का तरीका यही था first fundamental theorem of calculus. और उसमें यह है कि अगर आप एंटी डेरिवेटिव मालूम कर लेते हैं अपने गिवन फंक्शन का, तो बस आप ये जो है आपका डेफिनेट इंटेग्रल, इसको इवैल्यूएट करना बड़ा आसान है। आप एंटी डेरिवेटिव को जो फंक्शन आपने मालूम किया उसको आप इवैल्यूएट कर लेते हैं at the end points of your given interval, जिसको हम ए और बी हमारा इंटरवल था, तो आप एंटी डेरिवेटिव जो कैपिटल एफ से हमने डिनोट किया था उसको इवैल्यूएट करते हैं अपर लिमिट पे या outer end point of the interval which is b, और उसमें से सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं the anti derivative function capital F evaluated at the lower limit of integration या lower end point of the interval, और वो रिजल्ट बेसिकली जो आता है वो आपका डेफिनेट इंटेग्रल का आंसर होता है। अच्छा जी, अब हम इसी आ, के बारे में चूंकि बात कर रहे हैं फर्स्ट Fundamental Theorem की, तो इसमें जाहिर सी बात है मैंने जैसे अभी कहा कि फर्स्ट Fundamental Theorem जो है वो एक ज़रिया है, एक तरीका बताता है आपको डेफिनेट इंटेग्रल को एवेल्युएट करने का। तो उसमें यह है कि, और वही बात है कि आप एक बार अगर ढूंढ लेते हैं एंटी डेरिवेटिव अपने आ, उस फंक्शन का जिसका आप डेफिनेट इंटेग्रल मालूम करना चाह रहे हैं, तो बेसिकली लाइफ बड़ी आसान हो जाती है, फर्स्ट Fundamental Theorem अप्लाई करते हैं और रिजल्ट आ जाता है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हमेशा एंटी डेरिवेटिव मालूम किया जा सकता है एक गिवन फंक्शन का कि नहीं? यानी कंडीशंस तो हमें पता है कि एक फंक्शन कंटिन्यूस होना चाहिए तो यूजुअली उसका एंटी डेरिवेटिव मालूम हो जाता है। आ, अब ये सवाल है कि आ, नहीं बल्कि ऐसे कहना चाहिए कि अभी तक जो हमने देखे हैं फंक्शंस, कंटिन्यूस फंक्शंस, वो ऐसे थे जिनका एंटी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता था। कोई गारंटी नहीं थी अभी तक कि अगर मैं आपको एक फंक्शन देता हूँ, कंटिन्यूस फंक्शन, तो उसका एंटी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा। हमने देखा कि जो एग्जांपल्स देखी उसमें यही देखा कि जी हाँ एग्जिस्ट करता था, लेकिन कोई हार्ड एंड फास्ट ऐसा कोई थ्योरम नहीं था जो गारंटी करे कि जी वाकई कंटिन्यूस फंक्शंस जो होते हैं उनका एंटी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है हमेशा, इसकी कोई गारंटी नहीं थी। अब यह है कि ठीक है, फर्स्ट Fundamental Theorem तो एक बड़ी अच्छी टेक्निक हो गई for evaluating once we have found the anti derivative of our continuous function that we are trying to find the definite integral of। लेकिन ये कि how do we know कि ऐसा एक फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है या नहीं, ये जवाब, इस सवाल का जो जवाब है वो हमें मिलता है second fundamental theorem of calculus से, जिस जो हमारा मेजर टॉपिक होगा आज के लेक्चर का। तो अब थोड़ा सा ये प्रीव्यू हो गया है, तो अब शुरू करते हैं, देख लेते हैं आज का टॉपिक्स और जो जिन जिनके बारे में हम बात करेंगे आज के लेक्चर में, इनको लिख लेते हैं। आज का टॉपिक जनाब ऑफ कोर्स कई दफ़ा मैं अभी ऑलरेडी कह चुका हूँ, second fundamental theorem of calculus, ये हमारा टॉपिक है आज का। और जो सब टॉपिक्स हैं या जो एजेंडा है आज का जिसके बारे में बात करेंगे वो है जनाब, सबसे पहले हम देखेंगे कि एक डमी वेरिएबल क्या चीज़ होती है, डमी वेरिएबल क्या होता है देख लेंगे अभी इसकी डेफिनेशन। इसके बाद हम देखेंगे definite integrals with variable upper limit, यानी ऐसे डेफिनेट इंटीग्रल्स जिसमें अपर लिमिट जो है वो एक नंबर नहीं होगा, यानी आमतौर पे बी होता था, आ, उसकी जगह हम कोई वेरिएबल के तौर पे इस्तेमाल करेंगे एक वेरिएबल को किसी को, ये अभी देख लेंगे थोड़ी देर में इसकी डिटेल्स भी। इसके बाद जनाब ऑफ कोर्स हमारा जो मेजर टॉपिक है second fundamental theorem of calculus, इसके बारे में बात करेंगे। फिर हम देखेंगे आ, इसी Second Fundamental Theorem को इस्तेमाल करके हम एक तरह से प्रूफ करेंगे the existence of anti derivatives of continuous functions. यानी यही एक सवाल था जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि ये एक सवाल ऐसा है जिसका जवाब अभी तक हमारे पास नहीं था, इसको हम रिजॉल्व कर लेंगे कि जी इसका जवाब क्या है वो देख लेंगे। और आखिर में फिर हम देखेंगे फंक्शंस, ऐसे फंक्शंस जो इंटीग्रेशन यानी इंटीग्रल्स के तौर पर डिफाइन किए जा सकते हैं, और इनकी डिटेल्स भी थोड़ी देर में अभी हम शुरू करते हैं तो देखेंगे क्या है।
अच्छा जी, तो अब शुरू करते हैं। पहले जो टॉपिक था डमी वेरिएबल्स, इनके बारे में बातचीत करते हैं कि ये डमी वेरिएबल्स क्या होते हैं। तो डमी वेरिएबल बेसिकली इस तरह से देखना चाहिए कि जब इंटेग्रल्स की बात होती है या डेफिनेट इंटेग्रल्स की, तो उसमें हम uh, जो अभी तक हमने वेरिएबल इस्तेमाल किया फंक्शन के लिए वो x था, यानी जितने भी हमने फंक्शंस इंटीग्रेट किए या जिनका डेफिनेट इंटेग्रल मालूम किया वो थे जनाब f of x d x. लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, हमने शायद एक एग्जांपल कम अज़ कम देखी होगी जिसमें हम टी वेरिएबल जो है यानी लेटर जो है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एफ ऑफ टी भी हो सकता है, यानी इंटेग्रल बन जाएगा f of t d t. बल्कि जब सब्सटीट्यूशन की थी हमने, यू सब्सटीट्यूशन की बात की थी, तो उसमें तो जाहिर है हमने जो गिवन फंक्शन था जिसको हम इंटीग्रेट कर रहे थे उसके अंदर x की टर्म्स में दिया हुआ था, उसको हमने कहा भाई ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है डायरेक्टली इंटीग्रेट करने के लिए, तो उसको हमने कन्वर्ट किया था into a function of u। तो u जो था वो एक डिफरेंट लेटर था अल्फ़ाबेट का जो हमने इस्तेमाल किया to represent the variable of integration basically. तो यहाँ पे भी एक तरह का वही कॉन्सेप्ट है, डमी वेरिएबल जो होता है वो बेसिकली ये जो वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन है इसको आप डमी वेरिएबल कह सकते हैं। तो थोड़ा सा इसके बारे में टेक्निकल जो बातें हैं वो लिख लेते हैं क्या हैं। इसमें आ, कहने का मकसद कुछ यूँ है कि अगर हम आ, लिखते हैं कि जी integral a to b f of x d x और साथ में एक और इंटेग्रल में लिखता हूँ f of t d t a से बी तक, और फिर एक इंटेग्रल लिख लेते हैं ए से बी तक f of y d y. तो इसमें नोट करें कि यहाँ पे सब्सटीट्यूशन की एग्जैक्टली बात नहीं हो रही है। यहाँ पे जब यू सब्सटीट्यूशन हम करते थे to integrate to find the definite integral, उसमें हमने नोट देखा था कि जब आप सब्सटीट्यूशन करते हैं तो आपके जो लिमिट्स थे इंटीग्रेशन के, एक्स लिमिट्स जिन्हें हमने कहा था, क्योंकि ओरिजिनल फंक्शन एक्स की टर्म्स में था, लिहाजा जो लिमिट्स थे इंटीग्रेशन के जिन्हें ए और बी के तौर पे हम लेते हैं, अभी भी मैंने वही लिखा है, उनको एक्स लिमिट लिमिट्स के तौर पे हमने ट्रीट किया था कि वो लिमिट्स थे defined in terms of the x variable. लेकिन जब यू सब्सटीट्यूशन की तो फिर हमने इनको कन्वर्ट किया था using the u substitution formula into u limits, और वो ज़रूरी था, उसके बगैर आपका डेफिनेट इंटेग्रल का जवाब सही नहीं आता। या एक और तरीका ये था कि आप पहले जो डेफिनेट इंटेग्रल है उसको उसके लिमिट्स हटा दीजिए for second, treated as a indefinite integral, integrate करें, जब जवाब आ जाए उसको वापस x की टर्म्स में ले आएँ और फिर एवेल्युएट कर लें using the first fundamental theorem of calculus. तो वो थोड़ी सी डिफरेंट चीज़ है। यहाँ पे जो मैंने लिखा है उसमें कहने का मकसद सिर्फ ये था कि ये जितने भी तीन इंटेग्रल्स लिखे इनमें लिमिट्स वही हैं, जो ए से बी तक, लेकिन जो फंक्शन है उसमें मैंने वेरिएबल का नाम चेंज कर दिया, यानी सब्सटीट्यूशन कोई नहीं की है मैंने। मैंने सिर्फ ये कहा है कि जहां x लिखा है वहां पे उस x की जगह मैं अगर t डाल देता हूँ या लेटर y डाल देता हूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा फॉर्मूले में। सब्सटीट्यूशन में तो ये होता है कि आपका पूरा फॉर्मूला चेंज हो जाता है इंटीग्रेशन का, ये जो जिस चीज़ को आप इंटीग्रेट कर रहे थे वो चेंज हो जाती है, आसान हो जाती है इंटीग्रेट करने के लिए। यहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ नाम चेंज कर दिया है, यानी अगर मेरा नाम फैसल है और कोई मैं कहूँ कि जी मेरा एक और नाम, आ, कुछ लोग मुझे शाह के नाम से बुलाते हैं, मेरा मिडिल नेम जो है, तो आदमी तो मैं वही रहा, जाहिर है नाम चेंज हो गया, doesn't matter, nothing changes basically. तो लेकिन अब पॉइंट ये कि इसका क्या मकसद है, why are we introducing this new this this concept of a dummy variable. यानी जो अभी तीन uh, ये जो x और t और y मैंने कहा, these are variables of integration, इसको डमी वेरिएबल इसलिए कहते हैं कि it doesn't affect the whole structure of the integral. तो इसकी बल्कि हम थोड़ी सी एग्जांपल अगर करेंगे तो थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि ये जो मैंने तीन चीज़ें अभी लिखी थी स्क्रीन पर, इसमें uh, जो गो के मैंने वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन चेंज कर दिया था x, t और y, लेकिन इवेंचुअली जब आप इंटीग्रेट करेंगे इस सारे तीनों इंटीग्रल्स को तो जवाब एक ही आएगा। तो मकसद कहने का ये है कि गो के आपने वेरिएबल चेंज कर दिया है, आपका इंटीग्रल चेंज नहीं हुआ है, लिहाजा आपका जो रिजल्ट आएगा इस इंटीग्रल का, डेफिनेट इंटीग्रल का, it will be the same in all three cases. तो that's why we are saying कि जो नाम अगर मैं चेंज कर देता हूँ लेटर का या इसका वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन का लेटर चेंज कर देता हूँ, तो उसको it's the same, it's kind of a dumb dumb thing to do, that's why it's called a dummy variable I guess. इस तरह भी कह सकते हैं कि it's a dumb thing to do, doesn't change anything, therefore we call it a dummy variable. इसकी एग्जांपल कर लेते हैं तो थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट के किस चीज़ की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। एग्जाम्पल जनाब है, आ, अगर मैं इंटीग्रेट कर रहा हूँ वन से लेकर थ्री तक एक्स स्क्वायर डी एक्स को, तो ऑफ कोर्स this is, इसका एक्स स्क्वायर का एक एंटी डेरिवेटिव जो है वो है x cube divided by three. इसको इवैल्यूएट करते हैं वन और थ्री पर using first fundamental theorem of calculus, तो रिजल्ट आता है 26 डिवाइडेड बाय थ्री। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे अब इसको एक्स की जगह लिख लेता हूँ इंटेग्रल वन से लेकर थ्री तक of t square d t, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसके जवाब में, क्योंकि टी स्क्वायर डी टी का जो इंटेग्रल है वो है एंटी डेरिवेटिव है वो है t to the power three divide by three. इसको वैल्यूएट कर लें वन से लेके वन पे और थ्री पर, तो जवाब आता है अगेन 26 डिवाइड बाय थ्री। और सिमिलरली अगर मैं लिखूं इंटेग्रल वन से लेके थ्री तक of y square d y, जवाब वही आएगा y cube divide by three evaluated at one and three end points, and the result again is 26 divided by 3.
ठीक है जी, तो ये कॉन्सेप्ट था डमी वेरिएबल का। इसकी थोड़ी सी आप सोच रहे होंगे हाँ जी ये तो बड़ी सिंपल सी बात है, इसमें बहुत बड़ी बात कोई नहीं है। आ, हाँ वाकई कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन टेक्निकल सी बात है तो it's good to have it you know in your in your mind कि इसको हम इसमें uh, इसके बारे में क्या डिटेल्स uh, हैं। इसको हम इस्तेमाल करेंगे इन सम थिंग्स, तो ये हम देख लेते हैं कि कहाँ इस्तेमाल करेंगे। इस्तेमाल हम करेंगे जब हम अब नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं uh, जो थे कि था जी के डेफिनेट इंटेग्रल्स, जिसमें जो अपर लिमिट है आपकी इंटीग्रेशन का वो एक वेरिएबल हो। यानी मिसाल के तौर पे मकसद कहने का क्या है, मकसद कहने का ये है कि अगर आप देखें integral from a to x of something, ये बीच में समथिंग कुछ भी हो सकता है, कोई भी फंक्शन होगा, we don't care, लेकिन मकसद ये है कि अब बी की जगह बी एक नंबर था, यहाँ पे अब मैंने एक्स लिख दिया है विच रिप्रेजेंट्स अ वेरिएबल। तो यहाँ पे अब होता कुछ यूं है कि चूंकि अपर लिमिट जो है इंटीग्रेशन का वो भी x बन चुका है, और आमतौर पे जो हम इंटीग्रेंड्स लिखते हैं यानी जिन फंक्शंस को हम इंटीग्रेट करते हैं वो भी फंक्शंस होते हैं in terms of the variable x, तो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है क्रिएट जब हम ये इंटीग्रल एवेल्युएट करेंगे। यानी आपका अपर लिमिट जो है वो भी x है और जो फंक्शन आप इंटीग्रेट कर रहे हैं वो भी डिफाइन हुआ हुआ है इन टर्म्स ऑफ x। तो कहने का मकसद ये है कि यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है। तो इस कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए हम यहाँ पे ये जो डमी वेरिएबल का कॉन्सेप्ट हमने इंट्रोड्यूस किया था वो इस्तेमाल करेंगे, और हम कह सकते हैं कि जी जहाँ पे भी अपर लिमिट जो है वो एक्स वेरिएबल के को इस्तेमाल करके रिप्रेजेंट किया जा रहा है तो उसमें हम फंक्शन का जो वेरिएबल है उसको चेंज कर देंगे from x to anything else. यानी अगर f of x d x को आप इंटीग्रेट कर रहे हैं ए से लेके एक्स तक, तो बेहतर होगा कि इसको आप लिखें in the form a to x integral of f of t d t या f of y d y या f of any other variable of integration. यानी आप अपने इंग्लिश अल्फ़ाबेट से कोई भी वेरिएबल चूज कर सकते हैं, लेटर चूज कर सकते हैं टू रिप्रेजेंट दिस वेरिएबल। और बल्कि इंग्लिश लैंग्वेज से ही क्या, जब हमारे पास वेरिएबल्स ख़त्म हो जाते हैं तो we can always choose from Urdu. यानी यहाँ पे मैं एफ ऑफ अलिफ डी अलिफ लिख सकता हूँ, कोई हर्ज नहीं होगा। यूनिक सी बात है लेकिन मेरे ख्याल से इंटरेस्टिंग है। शायद हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी मैथमेटिक्स को उर्दू में कन्वर्ट कर दें तो ज़्यादा मज़ा आएगा। लेकिन ये कि चलें अब आगे चलते हैं कि देखते हैं इससे क्या डेवलप कर सकते हैं हम कोई कॉन्सेप्ट्स। तो कॉन्सेप्ट्स की बात हो रही है डेवलप करने की, तो एक एग्जांपल कर लेते हैं जिस जो आपको इस ऐसा इंटीग्रल्स में होगा इन्वॉल्व जो जिसका अपर लिमिट जो है वो एक वेरिएबल है। तो देखते हैं कि ऐसे इंटीग्रल्स को कैसे एवेल्युएट करते हैं। इवेल्युएट हमें करना है जनाब एग्जाम्पल में the integral of t square d t from two all the way to the variable x.
तो इसका जवाब आप के पास, इसको मतलब इंटीग्रेट वैसे ही करेंगे जैसे कोई और आम डेफिनेट इंटेग्रल हम एवेल्युएट करते हैं। तो ये आ जाएगा जनाब इसका result t cube divided by three. ये एंटी डेरिवेटिव है टी स्क्वायर का। इसको अब हम एवेल्युएट कर लेंगे at the end points x and two using the first fundamental theorem of calculus. तो रिजल्ट आएगा x to the power three divided by three minus eight divided by three. तो ये कोई ख़ास चेंज नहीं हुआ इसमें। तरीका जो है इंटीग्रेट करने का ऐसे इंटेग्रल्स को जहाँ पे अपर लिमिट कोई वेरिएबल हो, बिल्कुल वैसा ही है जैसे अभी तक हम करते हैं, यानी डेफिनेट इंटेग्रल को जैसे एवेल्युएट करते हैं उसी तरह से ऐसे इंटेग्रल्स को भी एवेल्युएट करेंगे जिनका अपर लिमिट कोई वेरिएबल होगा। तो ये इसमें अब ये भी आप सोच रहे होंगे भाई कि ये व्हाट्स द पॉइंट कि ये अपर लिमिट वेरिएबल क्यों है। ये वेरिएबल इसमें वही थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अगर आपको याद हो, आ, काफ़ी पहले हमने बात की थी जब एक area under the under the curve की हमने बात शुरू की थी, तो उसमें हमने कहा था कि जी आ, अगर आप एरिया एक इंटरवल पे मालूम करना चाह रहे हैं ए से लेके बी तक, तो उसकी बजाय आप एरिया को एक फंक्शन के तौर पर डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप बी को एक वेरिएबल के तौर पर ट्रीट, यानी बी की बजाय आप एक सॉलिड वैल्यूज ए और बी की बजाय आप कहते हैं कि मैं ए से स्टार्ट करूंगा, ऊपर आपके पास एक कर्व है ऐसे, और यहाँ से आप एक्सटेंड करेंगे आहिस्ता आहिस्ता अपना ए को मूव करेंगे बी की तरफ, और जहाँ पे आप रुकेंगे इन बिटवीन उसको एक्स कह लीजिए। तो एक तरह का आपके पास एरिया एक्स तक जो आएगा वो एक फंक्शन बन जाएगा, area function in terms of x, और जैसे जैसे एक्स मूव करेगा वैसे वैसे जो ये एरिया फंक्शन है वो आपको एरिया की वैल्यूज देता जाएगा। तो इस तरह से अगर आप सोचें और ये याद करें कि एरिया जो है वो डेफिनेट इंटेग्रल की ही फॉर्म में के ज़रिए ही डिफाइन किया जाता है अंडर द कर्व, तो ये जो आ, है इंटेग्रल जो हमने देखा जिसमें अपर लिमिट एक वेरिएबल है, it automatically ties into that concept कि हाँ जी ये एक एरिया फंक्शन बता रहा है कि एरिया डिफाइंड सो फार, यानी सो फार से मुराद ये कि बी से पहले पहले जितने भी वैल्यूज टेक ऑन कर सकता है x variable, that far you can define an area function. और ये बेसिकली वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे। तो यानी अब ये भी देखें कि ये जो इंटेग्रल आपने वैल्यूएट किया अभी एग्जाम्पल में, इसमें जो रिजल्ट आया वो कोई नंबर नहीं था। डेफिनेट इंटेग्रल्स का रिजल्ट हमेशा जिनके लिमिट्स नंबर्स होते हैं एक नंबर रिजल्ट आता है। यहाँ पे एक फंक्शन आया है, यानी आपने जब इसको इंटीग्रेट किया तो resulting thing was a function rather than a number. तो इसमें बल्कि जैसे एक तरह की बात इस तरह भी देख सकते हैं कि जब डेरिवेटिव्स की बात की थी हमने डिफरेंशिएशन में, तो उसमें हमने शुरू इसी तरह किया था कि हम डेरिवेटिव मालूम करते थे एट सम गिवन पॉइंट, तो उसमें ये होता था कि रिजल्ट जो आता था वो एक नंबर आता था।
फिर हमने कहा कि जी अगर हम नंबर जो ये जो पॉइंट था वो एक रियल नंबर होता था और उसकी वजह से रिजल्ट भी एक रियल नंबर आता था, लेकिन अब हम कहते हैं कि जी ये जो पॉइंट है ए, इसको अगर हम वेरिएबल कर दें एक्स, तो resulting answer was actually a function. और उसको फिर हमने कहा था कि ये डेरिवेटिव फंक्शन है और उससे फिर एक डेरिवेटिव फंक्शन का कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ था। उसी तरह यहाँ पे ये एक इंटेग्रल फंक्शन कह लीजिए कि ये जो वेरिएबल वाले इंटेग्रल्स होते हैं, these are actually giving you a function at the end. अच्छा जी, तो ये कॉन्सेप्ट भी डेवलप हो गया कि कुछ ऐसे इंटेग्रल्स होते हैं जिनका अपर लिमिट जो है वो वेरिएबल होता है। ठीक है, अब आ, सवाल ये है कि जी क्यों हमने ये दो कॉन्सेप्ट्स अभी तक डेवलप किए हैं, एक डमी वेरिएबल का और ऐसे इंटेग्रल्स का जिनका अपर लिमिट जो है वो एक वेरिएबल हो। तो जवाब ये है इसका कि अब चूंकि हम मेजर टॉपिक जो है हमारा वो है second fundamental theorem of calculus, जो हम इस लेक्चर में एड्रेस करना चाह रहे हैं, तो उसकी हमें ऑफ कोर्स वो फोकस है मेन, तो उसके बारे में बात करने के लिए हमें ये दो चीज़ें डेवलप करनी पड़ी और इनको अब हम इस्तेमाल करेंगे Second Fundamental Theorem में जब इसकी हम uh, थोड़ी सी डिटेल में जाएंगे। तो डमी वेरिएबल का कॉन्सेप्ट भी इस्तेमाल होगा और ये जो integrals with upper limit as a variable वो भी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो आइए इसको शुरू करते हैं, इसके बारे में बातचीत, Second fundamental theorem of calculus. अच्छा, अब वही बात है कि एक लेक्चर था काफ़ी पहले जो कॉरस्पॉन्ड करता है आपके टेक्स्ट बुक के सेक्शन नंबर 5.1 से बेसिकली। उसमें हमने बात की थी, ये जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि एरिया को हमने डिफाइन किया था। अगर हमारे पास ये था कि सिचुएशन कुछ यूँ थी कि अगर हमारे पास कोई फंक्शन है, continuous function f which is also non negative on a given interval. Non negative से मुराद ये है कि उसकी जो वैल्यूज़ आती हैं फंक्शन की for various x values are either greater than or equal to zero, यानी उसका जो ग्राफ अगर आप बनाएं तो वो एक्स एक्सिस से ऊपर ही ऊपर रहेगा या एक्स एक्सिस को टच करेगा, उससे नीचे नहीं जाएगा। तो ऐसे फंक्शंस की हमने बात की थी और उसमें हमने कहा था कि वही कॉन्सेप्ट जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि आप कहते हैं कि इसके नीचे ऐसे फंक्शन के ग्राफ के नीचे हमें एरिया मालूम करना है on the interval a b. तो इसमें यह था कि आपने एक वही किया कि जी एक्स तक एक आर पॉइंट इंट्रोड्यूस किया एक्स जो कि एक वेरिएबल पॉइंट है, और ए से शुरू होके वो जहां भी रुकता है वहां तक वो आपको एक फंक्शन एरिया डिफाइन कर देता है ए ऑफ एक्स। तो इसको फिर हमने मजीद डेवलप करके हमने कहा था कि जी जो एक बहुत बड़ी बात थी लीबनिट्स और न्यूटन ने कही थी in terms of finding this area function, तो वो यही थी कि जो इसका एरिया फंक्शन का डेरिवेटिव जो होगा वो बराबर होगा उस फंक्शन के जिसके ग्राफ के नीचे आप एरिया मालूम कर रहे हैं इन द फर्स्ट प्लेस. तो एक बहुत बड़ी बात थी ये भी, इसकी फिलोसॉफिकली देखना देखा चाहे इसको अगर, तो यानी कहने का मकसद ये है कि अगर हम इसको लिख लेते हैं तो पूरी स्टेटमेंट इस आ, आ, कुछ यूं थी कि अगर let's say that if we have f a non negative continuous function over the interval a b And A of x represents the area under the curve y equals f of x uh, over the interval a comma x. तो यहाँ पे अब a से b तक जो इंटरवल है उसके अंदर एक छोटा सब इंटरवल होगा a से लेके x तक, और x जो है वो कोई भी पॉइंट हो सकता है। तो f of x का over the interval a comma x as a function of x, then the derivative of a, a, a of x, which is a prime of x, is equal to the function f of x. और इसको हम लिख लेते हैं for a minute as capital B, इसको डिनोट करते हैं इस इक्वेशन को ताकि हम इसको इस्तेमाल करें बाद में। तो ये वही बात है जो पहले भी मैं कह चुका हूँ, अभी थोड़ी देर पहले फिर से कही कि जो एरिया का जो फंक्शन इस तरह से हमने प्रूफ किया था उस सेक्शन में, लेक्चर में, कि एरिया जो फंक्शन है उसका डेरिवेटिव जो है वो बराबर होता है उसी फंक्शन के जिसके नीचे आप एरिया मालूम करना चाह रहे हैं। तो कॉन्सेप्ट ये था कि once you know this fact, ये तो हमें पता है कि जी डेरिवेटिव जो है वो गिवन फंक्शन की बराबर है, तो अब हम अगर इसको इंटीग्रेट करें इस इक्वेशन बी को दोनों साइड पे, तो हमारे पास original a of x function आ जाएगा। तो मकसद यही था कि हमें ए ऑफ एक्स मालूम नहीं था, लेकिन इस इक्वेशन को इस्तेमाल करते हुए हम ए ऑफ एक्स जो एरिया फंक्शन है मालूम कर सकते हैं। This was a big thing. तो इसमें यह कि कुछ थोड़ा सी एक पिक्चर बना लेते हैं तो थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा कि आ, क्या बातचीत हो रही है यहाँ पे। ये देख लें, पहले भी हम देख चुके हैं इस पिक्चर को। तो इसमें आपका जो अभी स्टेटमेंट देखी थी उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो पिक्चर है उसमें आप देख सकते हैं कि area over the interval a comma x का क्या मतलब है और फंक्शन कौन सा है, एफ ऑफ एक्स कौन सा है और ए ऑफ एक्स कौन सा है। तो जनाब ये हो गया आपकी आ, पुरानी बात जो हम आ, देख चुके हैं। अब इसको इस्तेमाल करते हुए हम फर्दर डेवलप करते हैं आइडियाज़ को। अब हम ऐसा करते हैं कि एरिया फंक्शन जो है, ज़ाहिर है वो जो भी होगा, चूंकि एरिया रिप्रेजेंट कर रहा है तो उसको हम डेफिनेट इंटेग्रल के तौर पे लिख सकते हैं। जाहिर सी बात है area is defined in terms of the definite integral, इसकी एक डेफिनेशन थी। तो हम लिख सकते हैं, इसको देख लेते हैं कि ए ऑफ एक्स जो होगा, we can now write this as the integral a all the way to x f of t dt। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें ज़रूरत थी एक ऐसे इंटेग्रल की जिसका अपर लिमिट जो होगा इंटीग्रेशन का वो एक वेरिएबल हो। और ये जो हमने अभी थोड़ी देर पहले देखी इक्वेशन लिखी हुई एरिया की, ये वो वो वाला एरिया है जो सब इंटरवल ए से एक्स तक आप मालूम करना चाहते हैं। यानी This is actually a functional, यानी एक फंक्शन के तौर पे आप इंटीग्रल uh, जो आपका इवेल्युएट जब करेंगे तो एक फंक्शन आएगा, that will be the area function of course. तो यहाँ पे वही और वो बात भी आपने देखी कि मैंने चूंकि अपर लिमिट एक्स था तो डमी वेरिएबल जो वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन है उसको मैंने एक्स की बजाय टी के तौर पे लिया है ताकि कंफ्यूजन ना हो। तो अब ये हमारे पास एरिया की एक इंटीग्रल की फॉर्म में इसकी इक्वेशन आ गई और बिल्कुल सही है क्योंकि हम एरिया डिफाइन ही इंटीग्रल्स के ज़रिए करते हैं और ये वो एरिया है जो x तक आप मालूम करना करना चाह रहे हैं, ए से लेके x तक in the interval a comma b. ठीक है जी। तो अब इसको इसके बारे में अब हम क्या कर सकते हैं, अब ऐसा करते हैं, ये जो इक्वेशन हमने लिखी थी अभी थोड़ी देर पहले, a of x equals the integral a to x f of t d t, इसको डिफरेंशिएट कर लेते हैं, यानी इसका डेरिवेटिव मालूम करते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो आए देखते हैं इसको। आ, इसमें देखें कि अगर मैं डेरिवेटिव लेता हूं with respect to x of the area function a of x, तो रिजल्ट आता है d over d x of a of x equals a prime x. जाहिर है नोटेशनल बात है ये, तो d over d x of a of x is just a prime x, लेकिन ए ऑफ एक्स जो था वो डिफाइंड था in terms of an integral, तो चूंकि मैं लेफ्ट हैंड साइड पे डेरिवेटिव ले रहा हूं मुझे राइट हैंड साइड पे भी लेना पड़ेगा, तो रिजल्ट आता है राइट हैंड साइड पे d over d x of the integral a to x f of t d t, और ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा एफ ऑफ एक्स के। अच्छा जी, तो अब ये आ, सवाल ये है कि डी ओवर डी एक्स मैंने जब इंटेग्रल का लिया ए से एक्स तक जो इंटेग्रल था, तो इसका रिजल्ट एफ ऑफ एक्स क्यों आया, ये कहाँ से फॉलो करता है? ये ऑब्वियसली कर रहा है फ्रॉम that equation जिसको मैंने कहा था कि हम कैपिटल बी के तौर पे लिख लेते हैं। वो इक्वेशन थी from a very early lecture और जो बुक में सेक्शन 5.1 है कि अगर आप ए प्राइम ऑफ एक्स जो था बराबर था एफ ऑफ एक्स के, वो जो गिवन फंक्शन है, ये हम काफ़ी पहले देख चुके हैं, अभी फिर से मैंने लिखी थी। तो वो कैपिटल बी इक्वेशन जो है वो मैं इस्तेमाल की है यहाँ पे मैंने, क्योंकि डिफ्रेंशिएट मैं कर रहा हूँ ए ऑफ एक्स को और वो रिजल्ट आता है ए प्राइम ऑफ एक्स। बीच में जो एक स्टेप है वो ये है कि चूंकि ए ए ऑफ एक्स जो था वो डिफाइंड था in terms of an integral, तो I have to take the derivative of that integral also, but I know the answer, the answer has to be f of x from that equation B using what we have discussed a lot earlier, यानी जो कुछ पहले लेक्चर्स में हमने डिस्कशन की थी वो इस्तेमाल करते हुए। तो यानी एक, एक ख़ास किस्म के इंटेग्रल का जो डेरिवेटिव है अब वो मेरे पास इस तरह से आ गया है और वो बराबर है एफ ऑफ एक्स के।
यही दिस इज बेसिकली इट जिससे कहते हैं कि ये जो मैंने अभी लिखी इक्वेशन थोड़ी देर पहले, ये बेसिकली रिप्रेजेंट करती है the second fundamental theorem of calculus. इसको हम थ्योरम के फॉर्म में लिख सकते हैं और ये स्टेटमेंट जो जो इक्वेशन अभी लिखी थी हमने देखी थी, ये आ, सारे कंटिन्यूस फंक्शंस के लिए ट्रू है। यानी एज लॉन्ग एज आपका जो फंक्शन एफ है वो कंटिन्यूस है तो ये चीज़ ट्रू रहेगी। तो इसको अब थ्योरम के फॉर्म के में लिख लेते हैं और वो है second fundamental theorem of calculus. तो जनाब ये थ्योरम है आपके सामने, the second fundamental theorem of calculus, और स्टेटमेंट इसकी ये है कि let f be a continuous function on an interval I. यहाँ पे कोई भी इंटरवल ले रहे हैं, आई जो है वो ए कॉमा बी भी हो सकता है या ये ए से लेके एक्स तक भी हो सकता है, आर्बिट्ररी इंटरवल है। और कंडीशन एफ पे ये है कि कंटिन्यूस फंक्शन होना चाहिए। And let a be any point in I. If capital F is defined by capital F of x equals the integral a to x f of t dt, then f prime x, capital F prime x equals small f of x at each point x in the interval I. तो ये जनाब आपका थ्योरम हो गया, second fundamental theorem of calculus. इसकी स्टेटमेंट थोड़ी सी फ़ौरन देखें, इसको रीड करें तो शायद इम्पैक्ट ना हो इसका, लेकिन ये वही बात है कहने की कि एंटी डेरिवेटिव अगर आपके पास है और वो एक डिफाइंड है in terms of an integral जिसका अपर लिमिट एक्स है, तो उसको डिफरेंशिएट करेंगे अगर आप, तो वो फंक्शन जिसका आप इंटेग्रल ले रहे हैं और उसका और वो फंक्शन टी की टर्म्स में है, तो वो एवेल्युएट करने की बजाय आप ऐसा कह सकते हैं कि जनाब ये तो बराबर है f, that function that you are integrating at the upper limit x. तो इस इस थ्योरम को दो तरीके से पढ़ा जा सकता है, इसकी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाती है, बल्कि ये लिख लेते हैं कि ये दो तरीके क्या हैं, तो देखते हैं इनको। We should read this theorem as if the integrand is continuous, integrand से मुराद वो स्मॉल एफ फंक्शन जो हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, then the derivative of a definite integral with respect to its upper limit is equal to the integrand, the function you are integrating, evaluated at the upper limit. यानी मकसद कहने का ये है कि जो अपर लिमिट है वो चूंकि एक एक्स के तौर पे हम ले रहे हैं, एक, एक वेरिएबल के तौर पे, तो उसको बजाय आप पूरे फंक्शन को आप इंटीग्रेट करें और पहला फर्स्ट Fundamental Theorem इस्तेमाल करें, अगर अपर लिमिट जो है वो आम, वो है वेरिएबल है, तो उसमें आप उसको फंक्शन को उस पर एवेल्युएट कीजिए और रिजल्ट आपके सामने आ जाता है। ये तो पहली चीज़ हो गई। इसको इस तरह भी कह सकते हैं कि the derivative of a function representing the area under the curve of another continuous function small f is equal to the function small f on a given interval.
और ये जो सेकंड पार्ट जो हमने जो सेकंड स्टेटमेंट लिखी, यानी इसको अंडरस्टैंड करने के लिए Second Fundamental Theorem को, ये वही चीज़ है जो हम काफ़ी पहले देख चुके हैं और अभी तक हम इसकी कई दफ़ा बात भी कर चुके हैं कि ये जो एरिया फंक्शन है या वो जो डेरिवेटिव फंक्शन होता है वो बराबर है उस फंक्शन के जो जिसके नीचे आप जिसके ग्राफ के नीचे आप एरिया मालूम करना चाह रहे हैं। तो इसकी थोड़ी सी सिंपल सी स्टेटमेंट है Second Fundamental Theorem की, तो आदमी थोड़ी देर के लिए कंफ्यूज होता है कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं हुई, लेकिन ये जो तीन चीज़ें अभी हमने देखी, एक तो स्टेटमेंट देखी और फिर दो चीज़ें उसको अंडरस्टैंड करने के लिए दो स्टेटमेंट्स लिखी, इन पे गौर कीजिए, ये बड़ी क्रूशल हैं और इन्हीं से इसकी अंडरस्टैंडिंग होती है। तो इसमें अब एक एग्जाम्पल भी कर लेते हैं, लेकिन एग्जाम्पल से पहले कुछ थोड़ी सी नोटेशन की बात है, ये मैं लिख देता हूँ। नोटेशन चूँकि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, कंफ्यूजन क्रिएट कर सकती है, तो इसको क्लियर कर लेते हैं। आ, जो थ्योरम है Second Fundamental Theorem, इसको हम आमतौर पे ऐसे भी लिखते हैं कि d over d x of the integral a to x f f of t d t equals f of x। यानी ये चीज़ हम पहले भी देख चुके हैं जब हमने इसको डेवलप किया था आइडिया को, लेकिन जो स्टेटमेंट है उसमें capital F prime of x इस्तेमाल किया गया है। उसको अगर आप अवॉइड करना चाहें तो इस तरह से भी लिख सकते हैं as the derivative of the integral itself equals the function that's given to you, जिसका आप इंटेग्रल मालूम कर रहे थे विद अपर लिमिट एक्स। तो आए अब एक एग्जाम्पल करते हैं इस थ्योरम की और थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग इससे क्लियर हो जाएगी। एग्जाम्पल है जी कि एक फंक्शन है f of x equals x cube, और जाहिर है ये एक्स क्यूब फंक्शन जो है ये कंटिन्यूस फंक्शन है, यानी ये पूरी रियल नंबर की लाइन पे ये कंटिन्यूस होता है, इसकी डोमेन सारे रियल नंबर्स हैं। तो अब हम चूंकि ये कंटिन्यूस है तो हम Second Fundamental Theorem इस्तेमाल करते हुए कह सकते हैं कि d over d x of the integral a to x t cubed d t is just equal to x to the power three। यानी बजाय इसके कि मैं ये ये चीज़, बल्कि ये इंटेग्रल हमने थोड़ी देर पहले किया था एक एग्जाम्पल में, आ, तो उसमें ये कि इसको बजाय मैं एवेल्युएट करता और कहता कि जी ये रिजल्ट आया, मैं डायरेक्टली कह सकता हूँ कि टी क्यूब की जगह आप एक्स डाल दें तो वो आपका फंक्शन, आपका जवाब आ जाएगा इस इंटेग्रल का, यानी जो रिजल्ट आपको चाहिए वो फंक्शन आ जाएगा जिसको आप इंटीग्रेट कर रहे हैं। इसको चेक कर लेते हैं कि वाकई ये थ्योरम सही है कि नहीं। ऐसा करते हैं, जो इंटेग्रल अभी देखा हमने जिसका डेरिवेटिव लिया, इसको डायरेक्टली इंटीग्रेट करके देखते हैं कि जवाब सही आता है कि नहीं। तो चेक कर लीजिए कि अगर आप इसको डायरेक्टली इवैल्यूएट करेंगे तो आपके पास आएगा इंटेग्रल को t cube d t equals t to the power four divided by four evaluated at a and x। तो ये फर्स्ट Fundamental Theorem इस्तेमाल करके आप इसको इवैल्यूएट करें तो जवाब आता है one fourth x to the power four minus one fourth। अब इसको अगर आप डिफ्रेंशिएट करें तो जवाब आता है y equals x to the power three।
तो यानी ये इस एग्जांपल से जाहिर होता है कि जो आपने Second Fundamental Theorem जो है आपका Calculus का, ये एक आ, काफ़ी पावरफुल थ्योरम है। बजाय एक लंबी चौड़ी कैलकुलेशन करें और फिर उसको डिफ्रेंशिएट करें, आप एक ही स्टेप में कह सकते हैं कि एक इंटेग्रल को अगर मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं तो जवाब वही फंक्शन आता है जिसका मैं इंटेग्रल ले रहा हूं विद वेरिएबल अपर लिमिट। अच्छा जी, तो ये एग्जाम्पल भी हो गई। अब जो क्रूशियल एक और टॉपिक है इस सेक्शन का वो था कि existence of anti derivatives of continuous functions. यानी हमने बात की थी कि फर्स्ट Fundamental Theorem में तो हम देखते हैं कि आ, हमारे पास अगर एंटी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है इसका फंक्शन का, किसी फंक्शन का जिसको आप इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो हम बड़े आराम से उसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। जवाब हमने देखा था वो कैसे करते हैं। अब ये कि सवाल ये कि क्या कोई भी फंक्शन अगर मैं आपको दूं तो उसका एंटी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करेगा, क्योंकि अगर करेगा तो फर्स्ट Fundamental Theorem बड़ी आसानी से अप्लाई हो सकता है। तो जवाब इसका ये है कि जी, अगर आपके पास फंक्शन जिसको आप इंटीग्रेट कर रहे हैं या जिसका एंटी डेरिवेटिव मालूम करना चाह रहे हैं वो कंटिन्यूस है तो उसका एंटी डेरिवेटिव हमेशा एग्जिस्ट करेगा। और ये जवाब आपको मिलता है second fundamental theorem of calculus के जरिए। तो कैसे मिलता है ये देख लेते हैं। Let's write some stuff down. Second fundamental theorem की स्टेटमेंट अगर आप देखें वो है कि d over dx of the integral a to x f of t dt which is equal to f of x। तो यहां इस फॉर्मूले से जाहिर होता है कि अगर मैं लिखता हूं ये जो इंटेग्रल है इसको अगर मैं नाम दे देता हूं कैपिटल एफ ऑफ एक्स का, तो जाहिर है d over dx of capital F of x is equal to f of x। यानी ये जाहिर, ये सिंपल सी बात है कि इंटेग्रल को आपने, इंटेग्रल ये जो आपके सामने है ए टू एक्स, इसको जब इवेंचुअली आप इंटीग्रेट करेंगे तो result is a function and that function I am calling capital F, and of course if I substitute this capital F in the equation for the uh, statement of the second fundamental theorem of calculus, result आता है d over dx of capital F of x equals small f of x। तो ये स्टेटमेंट जो अभी हमने देखी और उसमें जो हमने एक सब्स्टिट्यूशन की कैपिटल F की, तो कैपिटल F क्या है? कैपिटल F एक ऐसा फंक्शन है जिसको अगर आप डिफरेंशिएट करें तो रिजल्ट आता है स्मॉल f function, और स्मॉल f of x जो है वही तो वो फंक्शन है जिसमें आप इंटरेस्टेड हैं, यानी उसी को आप इंटीग्रेट कर रहे थे फ्रॉम ए टू एक्स और उसके बाद उसको डिफरेंशिएट करें तो ओरिजिनल फंक्शन आ जाता है f of x, small f of x। तो यहां से जाहिर हो गया बड़े क्विकली और बहुत ही सिंपली कि Second Fundamental Theorem जो है वो गारंटी करता है कि अगर आपका फंक्शन कंटिन्यूस है, यानी फंक्शन से मुराद यहाँ पे मेरी वो फंक्शन जिसको आप इंटीग्रेट कर रहे हैं और वो है स्मॉल एफ फंक्शन, तो उसको अगर आप इंटीग्रेट करें और फिर डिफरेंशिएट करें तो आपके पास वही ओरिजिनल फंक्शन आता है। इसका मतलब यही हुआ कि ऐसे फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव जो है हमेशा एग्जिस्ट करता है, क्योंकि अगर नहीं करेगा तो जाहिर है स्टेटमेंट गलत हो जाएगी second fundamental theorem of calculus की।
अच्छा जी, अब आखिरी जो चीज़ है आज की वो है इंटीग्रल्स या functions defined in terms of integrals only. तो ये कैसे होते हैं, कौन से फंक्शंस होते हैं, इनके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इसमें होता कुछ यूँ है कि अभी तक जो हमने बातचीत की है उसमें जो हमने फंक्शंस इंटीग्रेट किए, जितनी भी हमने सारी बातें की, second fundamental theorem of calculus, first fundamental theorem of calculus, इसमें ऐसे इंटीग्रल्स हमने देखे जिनका इवेंचुअली जब हम उनको इंटीग्रेट कर सकते थे और रिजल्ट आता था एक कोई और फंक्शन या ये कोई नंबर अगर डेफिनेट इंटीग्रल होता था। अब सवाल ये कि क्या कोई ऐसे फंक्शंस भी होते हैं जिनका इंटीग्रल मालूम करना नामुमकिन है? तो जवाब ये है कि जी हाँ, बिल्कुल है। ऐसे फंक्शंस बहुत हैं, बल्कि लातादाद हैं, ज़्यादातर फंक्शंस होते ही ऐसे हैं। ये तो बहुत छोटी सी एक क्लास होती है फंक्शंस की जिनको आप इंटीग्रेट कर सकते हैं using these very simple techniques we have seen. तो एक ऐसा फंक्शन देख लेते हैं कौन सा है। ये एक फंक्शन है जनाब, एक इंटीग्रल है। इसमें एक फंक्शन जो है जिसको मैं इंटीग्रेट करना चाहूँगा वो है वन डिवाइडेड बाय एक्स, यानी ये फंक्शन हम देख चुके हैं काफ़ी पहले, इसका ग्राफ भी हमें पता है। इसको मैं इंटीग्रेट करना चाहूँगा वन से लेके थ्री तक। तो इसमें देखें कि ये फंक्शन जो है वन ओवर एक्स ये कंटिन्यूस है वन कॉमा थ्री इंटरवल पर, तो लिहाजा ये इंटेग्रेबल है by you know because it's a continuous function on the interval one comma three. तो अब second fundamental theorem of calculus से मैं कह सकता हूं डायरेक्टली कि इसका एंटी डेरिवेटिव जो होगा वो एक फंक्शन होगा capital F of x equals one to x one over t d t. यानी ये Second Fundamental Theorem की स्टेटमेंट के, के तहत मैं कह सकता हूं कि इस कंटिन्यूस फंक्शन का एक एंटी डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है ऑन this interval one three, जहां पे और वो जो एंटी डेरिवेटिव होगा उसकी फॉर्म होगी वन से लेके एक्स तक one over t d t, x जो है वो तीन से छोटा या उसकी बराबर होगा। अब यहाँ पे इस ये मेरे पास एंटी डेरिवेटिव तो आ गया। अब using the first theorem, first fundamental theorem of calculus, मैं इसको एवेल्युएट करना चाहूंगा। तो इसकी एवेल्युएशन कुछ यूं होगी कि one over t d t को अगर आप इंटीग्रेट करें वन से एक्स तक तो ये बराबर होगी capital F of three minus capital F of one की बराबर। कैपिटल एफ ऑफ थ्री जो होगा वो होगा, चूंकि डिफाइंड ही इंटेग्रल की फॉर्म में है, तो ये बराबर हो जाएगा वन से थ्री तक one over d one over t d t के, और इसमें से सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं इंटेग्रल वन से लेके वन तक one over t d t. लेकिन नोट कीजिए कि वन से वन तक मैं जो भी इंटेग्रल लूंगा उसका रिजल्ट जीरो आएगा। ये एक स्टेटमेंट हम काफ़ी पहले देख चुके हैं, लिहाजा फाइनल आंसर आता है one to three integral one over t d t.
तो ये इसमें अब जो फाइनल आंसर आ गया इंटेग्रल वन से लेके तीन तक, वन से लेके थ्री तक one over t d t का, इसको मैं इंटीग्रेट नहीं कर सकता, यानी इट्स गारंटीड कि this is the anti derivative of the function one over x, right. लेकिन देयर इज नो वे, मैं मेरे पास वो टेक्निक्स नहीं है अभी तक जिसमें हमने जो डिस्कस किए हैं जिसके ज़रिए इसका मैं कोई फाइनल एक फंक्शन फॉर्म में या इसका कोई एक नंबर फॉर्म में एक जवाब आ जाए। तो इसमें अब देखें कि ये एक हमारे पास एक फंक्शन है जो डिफाइन हुआ हुआ है इंटेग्रल्स के ज़रिए, यानी कहने का मकसद है कि वन से लेके एक्स तक one over t d t जो है defines a function in terms of integrals, यानी हमें मालूम है कि अगर हम इसको इंटीग्रेट कर लें तो result would be a function, but we don't know how to do it, so we say this is a function defined in terms of integrals. अच्छा जी, तो ये आखिरी बात थी आज के लेक्चर की, ये भी हो गई। और uh, सबसे बड़ी बात तो ये कि second fundamental theorem of calculus जो है वो हमने देखा और होपफुली हमें समझ भी आ गया होगा। uh, वही मैंने जैसे कहा कि स्टेटमेंट इसकी काफ़ी सिंपल सी लगती है, लेकिन इसकी अंडरस्टैंडिंग प्रॉब्लम्स करेंगे तो आपको होगी कि ये कहना इसका मकसद क्या है, यानी ये इतना फंडामेंटल क्यों है कि इसको इतना स्पेशल नाम दिया गया है और उसको इतनी इंपॉर्टेंस है कैलकुलस में। तो वो आप प्लीज़ कीजिएगा ज़रूर होमवर्क असाइनमेंट्स, और आपसे फिर मेरी मुलाकात नेक्स्ट लेक्चर में होगी। तब तक तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।